नमस्कार, drishti PCS चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम उत्तराखंड पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो महत्वपूर्ण घटनाक्रम रहे हैं हाल के समय में उस पर चर्चा करेंगे और विभिन्न प्रश्नों के माध्यम से और उनसे संबंधित जो व्याख्याएं हैं उनके ज़रिए हम इन घटनाक्रमों के बारे में थोड़ा टटोलेंगे कि कौन-कौन से ऐसे घटनाक्रम रहे हैं जो आपकी परीक्षा के लिहाज से उत्तराखंड पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो आइए बिना समय गंवाए पहले सवाल की ओर रुख करते हैं। सवाल है कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी sdg urban index में देहरादून को कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन हैं बत्तीसवां, पैंतीसवां, सैंतीसवां या फिर उनचालीसवां। यहाँ पर ध्यान देना है कि किसने ये इंडेक्स जारी किया है, तो नीति आयोग ने। कौन सा इंडेक्स? तो sdg urban index जारी किया गया है नीति आयोग के द्वारा। किसके कॉन्टेक्स्ट में पूछा जा रहा है? तो देहरादून के कॉन्टेक्स्ट में जो रैंकिंग है देहरादून की इस इंडेक्स में, वह आपसे सवाल के तौर पर पूछा गया है। ऑप्शन के स्तर पर यदि हम बात करें तो इसका जो ऑप्शन बी है पैंतीसवां, ये सही स्थान, सही उत्तर है, यानी कि देहरादून को इसमें पैंतीसवीं रैंक मिली है। अब सवाल ये है कि आखिर पहली रैंक किसे मिली है? पहली रैंक मिली है शिमला को, दूसरी रैंक मिली है कोयम्बतूर को और तीसरी रैंक मिली है चंडीगढ़ को, है ना। तो ये जो इंडेक्स है, इस इंडेक्स के हिसाब से प्रथम तीन रैंक पर ये है, देहरादून को पैंतीसवीं रैंक मिली है। यहाँ मैं आपको क्लियर कर दूं कि यह जो इंडेक्स है इसके तहत जीरो से सौ के माध्यम से रैंकिंग दी जाती है। तो पहला सवाल ये रहा। दूसरे सवाल की ओर रुख करते हैं। दूसरा सवाल है, aatmnirbhar uttarakhand मिशन पूरा करने का लक्ष्य किस वर्ष रखा गया है? ऑप्शंस हैं 2024, 2025, 2030 या फिर 2032। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, नाम क्या है? aatmnirbhar uttarakhand मिशन, यानी कि उत्तराखंड को विभिन्न मायनों में विशेषकर आर्थिक परिप्रेक्ष्य में आत्मनिर्भर बनाने की जो कवायद की जा रही है उत्तराखंड सरकार के द्वारा, इसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है 2025 तक जो है इस मिशन को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। तो यहाँ पर ये आपको ध्यान में रखना होगा कि इस मिशन के माध्यम से 2025 तक यह लक्ष्य प्राप्त करने की कवायद चल रही है। अब आगे के प्रश्न की ओर रुख करते हैं।
तीसरा सवाल है, चर्चा में रहा devsthanam board किससे संबंधित है? ऑप्शन है मंदिरों से, नदियों से, वनों से या फिर इनमें से कोई नहीं। यह सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण है। हाल ही में यह जो विषय है, यह विषय चर्चा में भी रहा था। क्यों चर्चा में रहा था इसके बारे में मैं ब्रीफ में बता दूंगा, लेकिन सबसे पहले इसके उत्तर की ओर यदि नज़र दौड़ाएं तो नाम से ही आप समझ रहे होंगे devsthanam board की बात चल रही है। ऑप्शंस को यदि हम टटोलें तो इसमें जो ऑप्शन ए है मंदिरों से ये जो बोर्ड है ये जुड़ा हुआ था। अब इससे संबंधित जो खबरें थी इसके कॉन्टेक्स्ट में यदि हम बात करें तो हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने इस बोर्ड को वापस लेने की बात कही है और अब जो है जो बोर्ड गठित करने की बात की जा रही थी कि ये बोर्ड गठित होगा और इस बोर्ड के माध्यम से कुछ नई कवायदें की जानी थी, अब ये सब जो चीज़ें थी ये सब चीज़ें अब समाप्त हो जाएंगी। यदि हम इसकी हिस्ट्री में जाएं तो इसे हम एक एक करके समझ सकते हैं। दरअसल 2019 में, दिसंबर 2019 में एक अधिनियम पारित किया गया था उत्तराखंड सरकार के द्वारा विधानसभा में। उसका नाम था उत्तराखंड चार धाम devsthanam board अधिनियम या देवस्थानम प्रबंधन अधिनियम 2019। प्रबंधन अधिनियम 2019 के नाम से यह जो एक्ट था, यह एक्ट पास किया गया था। क्या नाम था? उत्तराखंड चार धाम देवस्थानम प्रबंधन अधिनियम 2019। यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये चार धाम का मतलब क्या हुआ। चार धाम का मतलब उत्तराखंड के चार जो महत्वपूर्ण पूजा स्थल माने जाते हैं या फिर बहुत जो महत्वपूर्ण तीर्थाटन वाले स्थल माने जाते हैं, उन्हीं के कॉन्टेक्स्ट में चार धाम का यह कॉन्सेप्ट है। ये कौन कौन से चार धाम हैं? तो ये चार धाम है। पहला है बद्रीनाथ, दूसरा है केदारनाथ, तीसरा है गंगोत्री और चौथा है यमुनोत्री।
ठीक है ना। तो अब जो ये प्रबंधन अधिनियम बना था इसमें ये था कि इन चार धामों के साथ साथ कुछ अन्य मंदिरों की देखरेख के लिए भी राज्य सरकार के नेतृत्व में एक बोर्ड का गठन किया जाएगा, जिसका नाम होगा devsthanam board या फिर चार धाम devsthanam board. उस बोर्ड के माध्यम से ही इन चार धामों के साथ साथ लगभग अड़तालीस उनचास ऐसे ही कुछ मंदिरों की जो व्यवस्था थी वह व्यवस्था करनी थी इसी बोर्ड के माध्यम से। लेकिन इन चार धामों से संबंधित जो महत्वपूर्ण पुजारी या मुख्य पुजारी जो थे या फिर उनसे उनके जो सहयोगी थे, इन सभी ने इस पूरे कवायद का विरोध किया। उन्होंने सरकार पर ये आरोप लगाया कि आप साहब हमारी जो पारंपरिक व्यवस्था है, हमारी परंपरा को आप हथिया रहे हैं और ये सही नहीं है। तो इस तरीके से जब विरोध किया गया तो सरकार और पुजारियों के संगठन के मध्य में एक मनमुटाव वाली स्थिति, एक तनाव वाली स्थिति पैदा होना शुरू हो गई और उसके बाद से धीरे धीरे जो है चीज़ें बदलती चली गई। और हाल ही में उत्तराखंड के वर्तमान सरकार ने, जो अभी पुष्कर धामी जी वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने निर्णय लिया है कि हम इस बोर्ड को समाप्त करेंगे, हम अब इस बोर्ड को कंटिन्यू नहीं करेंगे। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि इस बोर्ड का जो चेयरमैन होना था, चेयरमैनशिप इस बोर्ड का सीएम के पास रहना था, यानी मुख्यमंत्री ही इस बोर्ड के चेयरमैन होते। और वाइस चेयरमैन कौन होते? वाइस चेयरमैन होते जो धार्मिक और संस्कृति विभाग के जो मंत्री होते उत्तराखंड के, वो इसके वाइस चेयरमैन होते। यहाँ पर नोट करने वाली बात यह भी है कि इस अधिनियम में यह भी स्पष्ट लिखा हुआ था कि ज़रूर इस इस बोर्ड के चेयरमैन मुख्यमंत्री होंगे, लेकिन यदि मुख्यमंत्री हिंदू नहीं है तो वैसी स्थिति में मुख्यमंत्री अपने मंत्रिपरिषद से वैसे व्यक्ति को इस बोर्ड के चेयरमैन के तौर पर नियुक्त करेंगे जो कि उन उनके हिसाब से इस पद के लिए उपयुक्त साबित हो सके। इस तरीके से इस अधिनियम में स्पष्ट तरीके से लिखा हुआ था। यानी कहने का मतलब यही है कि इस बोर्ड का जो अध्यक्ष होता वह मुख्यमंत्री तो होता, लेकिन उसे हिंदू भी होना अवश्यम भावी था, या फिर वह मुख्यमंत्री हिंदू नहीं है तो फिर मंत्रिपरिषद के किसी अन्य सदस्य को वो जो कि हिंदू हो वह इस बोर्ड में अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया जा सकता था। तो इस तरीके से यहाँ पर बातें की गई। या इस अधिनियम को उत्तराखंड के राज्यपाल महोदय ने 13 जनवरी 2020 को अपनी स्वीकृति दे दी थी। कब दे दी थी अपनी स्वीकृति? तो 13 जनवरी 2020 इस डेट को गवर्नर की स्वीकृति मिल गई थी, है ना। तो यहाँ पर आप ये कई बार डेट भी पूछ लिया जाता है, तो इसलिए मैंने ये डेट मेंशन कर दिया है, ठीक है ना। तो इस तरीके से इस पूरे मामले में ये सब कुछ गतिविधियां सामने आई हैं। मैंने आपको एक एक कर सभी के बारे में बता दिया है। दिसंबर 2019 में वहाँ की विधानसभा से इसे पारित किया गया और राज्यपाल की स्वीकृति के बाद यह अधिनियमित हो गया और वहाँ के उत्तराखंड सरकार के गजट में आ गया। चार धाम कौन-कौन से हैं उन चार धामों के बारे में बता दिया और बाकी जो इस बोर्ड के इस अधिनियम के अंतर्गत जो भी मंदिर आने वाले थे वो भी इसकी बोर्ड के या इसी प्रबंधन की निगरानी में रहने वाले थे। तो ये सब चीज़ें इससे जुड़ी हुई थी। बहरहाल इस प्रश्न का सही जवाब हुआ ऑप्शन ए, मंदिरों से जुड़ा हुआ है यह बोर्ड। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट सवाल की तरफ रुख करते हैं। रक्षा इनक्यूबेटर के लिए आर्ट पार्क और किसके बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है? ऑप्शन है GB Pant University of Agriculture and Technology, Veer Madho Singh Bhandari Uttarakhand तकनीकी विश्वविद्यालय, दून यूनिवर्सिटी या फिर उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, वीर माधो सिंह भंडारी उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय। यहाँ पर मैं आपको आर्ट पार्क के बारे में बता दूं। आर्ट पार्क का मतलब क्या हुआ? Artificial intelligence and robotics technology park, robotics technology park, है ना। इसी के कॉन्टेक्स्ट में बात चल रही है। तो आर्ट पार्क जो है, इस नाम से ही आप समझ रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स के कॉन्टेक्स्ट में यह रक्षा इनक्यूबेटर कार्य करेगा और इसमें भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की मदद भी ली गई है। तो इस तरीके से इस सवाल का सही जवाब हुआ ऑप्शन बी। अब नेक्स्ट सवाल की ओर रुख करते हैं। सवाल है, स्वर्गीय धीरज नैथानी स्मृति राज्य स्तरीय बैडमिंटन प्रतियोगिता में कौन सा जनपद विजयी रहा? ऑप्शंस हैं टिहरी, पौड़ी, चमोली या फिर अल्मोड़ा। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, पौड़ी। यहाँ ध्यान रखिएगा कि किस प्रतियोगिता की बात चल रही है, तो बैडमिंटन प्रतियोगिता की बात चल रही है, यानी कि यह जो प्रतियोगिता है यह बैडमिंटन से जुड़ी हुई है। अब नेक्स्ट सवाल की ओर रुख करते हैं। सवाल है, Dev Sanskriti Vishwavidyalaya उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? ऑप्शंस हैं हरिद्वार, पिथौरागढ़, देहरादून या फिर चमोली। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, हरिद्वार।
हाल ही में भारत के राष्ट्रपति महोदय ने यहाँ का इस विश्वविद्यालय का दौरा किया था और इस कारण से यह चर्चा में रहा। तो हरिद्वार में यह विश्वविद्यालय है और हरिद्वार के कॉन्टेक्स्ट में यदि बात हो रही है तो मैं आपको ये भी बता दूं कि भारत में जो चार जगहों पर महाकुंभ मेले का आयोजन किया जाता है उनमें से एक हरिद्वार है, है ना। बाकी तीन कौन-कौन सी जगह हैं ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ आपको मैं बता दूं कि यदि गंगा के प्रवाह के बारे में यदि बात की जाए तो गंगा जब गंगोत्री से शुरू करती है, गंगा का उद्गम गंगोत्री से जब होता है तब वह सबसे पहले मैदान में प्रवेश करती है। यहीं पर हरिद्वार में ही गंगा का मैदान में प्रवेश होता है, है ना। तो ये नोट करना जरूरी है, गंगा का मैदान में प्रवेश हरिद्वार में ही होता है। इससे पहले यह पर्वतीय क्षेत्रों से होते हुए प्रवाहित होती है और जो प्लेन रीजन है, मैदानी भाग में प्रवेश हरिद्वार से ही गंगा का होता है और फिर गंगा आगे की ओर बढ़ती चली जाती है। तो ये कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखने लायक हैं। आगे नेक्स्ट सवाल की ओर रुख करते हैं। सवाल है, हाल ही में sem mukhem मेले का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शंस हैं टिहरी, देहरादून, मसूरी या फिर हरिद्वार। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए टिहरी। इस मेले का आयोजन टिहरी में किया गया और यह जो मेला है सेम नागराजा मेले के रूप में भी जाना जाता है, है ना। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि माना जाता है कि श्री कृष्ण ने यहाँ पर टिहरी में रास रचाई थी और इस लिहाज से यह मेला महत्वपूर्ण हो जाता है। तो यह टिहरी में आयोजित किया जाता है। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट सवाल की ओर रुख करते हैं। सवाल है, चर्चा में रहा tanakpu बैराज किस जिले में है? ऑप्शंस हैं अल्मोड़ा, नैनीताल, उत्तरकाशी या फिर चंपावत। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी चंपावत। यह बैराज चंपावत जिले में है और यह जो बैराज है यह किस नदी पर है? तो शारदा नदी पर है। इस नदी को नेपाल में महाकाली के नाम से जाना जाता है, महाकाली नेपाल में। इस बैराज के माध्यम से, tanakpu बैराज के माध्यम से नेपाल को पानी देने की बात की गई है। भारत सरकार और नेपाल के बीच में एक संधि हुई थी और उस संधि के माध्यम से इस बैराज के जरिए नेपाल को पानी देने की बात की गई है। तो इस लिहाज से यह जो सवाल है, यह सवाल आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। मैंने उस नदी का भी नाम बता दिया है और नेपाल में इसे किस नाम से जाना जाता है यह भी महत्वपूर्ण है।
अब नेक्स्ट सवाल की ओर रुख करते हैं। सवाल है, दून ड्रोन मेला 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन हैं पिथौरागढ़, हल्द्वानी, देहरादून या फिर गोपेश्वर। सवाल से आप समझ सकते हैं, नाम ही है दून ड्रोन मेला और यह जो मेला है यह देहरादून में आयोजित किया गया। इसमें जो भारत के भारत सरकार के नागरिक उड्डयन मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, उन्होंने इस मेले का उद्घाटन किया है। इसमें ड्रोन के सही तरीके से उपयोग को लेकर के इसमें फोकस किया गया है इस मेले में और इस लिहाज से यह महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं, कुछ दिन पहले देहरादून में ही एक और पर्व का आयोजन किया गया, एक और मेले का आयोजन किया गया था और उसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय सेब पर्व। अंतर्राष्ट्रीय सेब पर्व, इसका आयोजन भी देहरादून में ही किया गया है, है ना। तो एक साथ ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। इस सेब पर्व में, पर्व या मेले में सेब की कई किस्मों की प्रदर्शनी भी लगाई गई थी। उसमें से यदि नाम मैं आपको बताऊं तो एक नाम है रेड गोल्ड, एक है ग्रैनी स्मिथ, ग्रैनी स्मिथ है ना, एक नाम है रेड डिलीशियस। ये सब कुछ सेब की वैरायटीज़ हैं और इनकी प्रदर्शनी इस मेले में लगाई गई थी। कभी यदि इस तरीके से सवाल बन जाए कि ये जो किस्में हैं या फिर ये जो प्रजातियां हैं किस फल की हैं, तो आपको आसानी होगी। तो इस तरीके से यह सवाल महत्वपूर्ण हो जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। सवाल है, उत्तराखंड ने किसे हराकर बीसीसीआई महिला अंडर 19 का फाइनल जीता है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र या फिर सौराष्ट्र। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। उत्तराखंड ने मध्य प्रदेश को हराकर बीसीसीआई महिला अंडर 19 का फाइनल जीता है और यह किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो क्रिकेट से जुड़ा हुआ है, है ना। तो इस तरीके से यह सवाल हो गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। चर्चा में रहे शमशाद पिथौरागढ़ी का संबंध किससे है? संगीत, खेल, पेंटिंग या फिर नृत्य। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, पेंटिंग से इनका संबंध है। और ये जो शमशाद पिथौरागढ़ी हैं, ये हील जात्रा पेंटिंग, इसके लिए ये बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्तित्व के रूप में जाने जाते हैं, हील जात्रा पेंटिंग।
है ना। तो इनकी एक पेंटिंग है हिल यात्रा पेंटिंग, तो उस लिहाज से भी आप समझ सकते हैं इनका संबंध पेंटिंग से है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। रुक्मणी देवी को आइकॉनिक मदर पुरस्कार से सम्मानित किया गया, बताइए उनका संबंध किस जिले से है, है ना। ऑप्शंस है चमोली, उधम सिंह नगर, उत्तरकाशी या फिर नैनीताल। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। ऑप्शन सी में उत्तरकाशी जिले से ये बिलोंग करती हैं। रुक्मणी देवी को किस रूप में किस रूप में जाना जाता है? तो इन्होंने कोविड नाइन्टीन के दौर में पिछले साल होम्योपैथी के कोविड नाइन्टीन पहल के रूप में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी, उसके माध्यम से बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी और इस लिहाज से भी इनका महत्व रहा उत्तराखंड में, और साथ ही मानवीय सेवा के दृष्टिकोण से भी इन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी की थी। तो उस पूरे इनके उनकी भूमिका को, इनके रोल को देखते हुए, समझते हुए इन्हें इस रूप में नाम दिया गया तो आइकॉनिक मदर पुरस्कार। तो इनकी पूरी भूमिका को देखते हुए आइकॉनिक मदर पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो इनका संबंध ऑप्शन सी उत्तरकाशी से है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। सवाल है, पांचवी एशियाई जू जित्सु प्रतियोगिता में ऋषिकेश की शिवानी गुप्ता ने कौन सा पदक जीता है? ऑप्शंस हैं स्वर्ण, रजत, कांस्य या फिर इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, रजत पदक जीता है। यहाँ पर दो तीन चीज़ें ध्यान रखने लायक हैं कि यह जो प्रतियोगिता है पांचवी प्रतियोगिता रही। किसने पदक जीता है? तो शिवानी गुप्ता ने। वो कहाँ की रहने वाली हैं, कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो वो ऋषिकेश से बिलोंग करती हैं। इसके अलावा जू जित्सु आखिर है क्या? तो यह जापान के मार्शल आर्ट का एक प्रकार है और यह जो प्रतियोगिता है, यह प्रतियोगिता आयोजित कहाँ की गई थी? यह प्रतियोगिता आयोजित की गई थी अबू धाबी में। ठीक है, तो आपको एक प्रश्न से कई सारे अन्य जो इन्फॉर्मेशंस हैं वो इन्फॉर्मेशंस मिल चुके हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से उत्तराखंड की किस शख्सियत को मरणोपरांत फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया? इसमें ऑप्शंस हैं, option A Kamla Thapa, B Dilip Negi, C Vikas Dhami या फिर ऑप्शन डी पीयूष रावत। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए कमला थापा। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि इन्हें नाम कौन से पुरस्कार से, तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किस राज्य के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है? तो उत्तराखंड के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है। यहाँ पर दो महत्वपूर्ण चीज़ें ध्यान में रखने लायक हैं कि कमला थापा आखिर हैं कौन। तो ये एक नर्स के रूप में काम की हैं और पिछले साल इन्होंने कोविड नाइन्टीन के दौरान बहुत अधिक सेवा शुश्रूषा की। वहाँ पर इनके हॉस्पिटल में जो भी लोग कोविड के मरीज़ आए तो उनकी सेवा शुश्रूषा की थी और बाद में इनकी मृत्यु भी हो गई थी। तो इन पूरी इनकी जो भूमिका रही इस पूरे कालखंड में, उसे मद्देनज़र रखते हुए यह पुरस्कार इन्हें दिया गया है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार कमला थापा जी को। तो इस लिहाज से इसका उत्तर ऑप्शन ए हो गया है ना। आज की चर्चा में हम यहीं तक सीमित रखते हैं। अगले सेशन में अन्य महत्वपूर्ण घटनाक्रमों से संबंधित जो सवाल बन सकते हैं उसके साथ हम उपस्थित होंगे। तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।